हेलो स्टूटेंट्स तो फाइनली सीबीसी ने अपनी न्यू प्रेस रिलीस जारी की और उसमें सीबीसी ने फाइनल यह पताया है कि टैन्थ ओर ट्वेल्ट के जो बचे होए एकजाम्स थे सीबीसी बोर्ड के वो कब लेने वाला है सीबीसी जी हाँ हाल ही में प्रेस रिलिस जारी की है CBSE ने और CBSE ने क्लियर कर दिया है कि 10th और 12th के एक्जाम्स जो है वो 1 जुलाई से लेकर 15 जुलाई के बीच में कंड़क्ट करवाये जाएंगे अभी फिलाल डेशिट जो है वो नहीं आई है डेशिट CBSE ने जारी नहीं की है बट उसने क्लियर कर दिया है कि एक तारीक से लेकर 15 जुलाई तक एक जुलाई से लेकर 15 जुलाई के बीच में ही ये जो बाकी के 10th और 12th के एक्जाम्स हैं उसको कंड़क्ट करवाये जाएगा अब ये कैसे होगा क्योंकि आप देख रहे हैं कि जो कुरोना की स्तिती है वो खराब होती चली जा रही है और क्रोना जो है थमने का नाम नहीं ही ले रहा है तो ऐसा हो सकता है कि शायद जो है distance का adequate distance का ध्यान रखते हो इसी बियस सी lawyer एक्जाम्स को हो जाएं क्योंकि बाकी जो further exams हैं काफी बच्चे entrance की त्यारी कर रहे थे काफी बच्चे जो है entrance देना चाहते हैं और दूसरे admissions के जो सारे वो भी सबके सब आगे टलते चले जा रहे हैं उनमें भी देरी होती जा रही है वो भी लेट हो रहे हैं तो ऐसी स्थिति में यह देखना होगा कि किस तरीके से cbsc जो है वो conduct करवा पाता है क्रोना के चलते हुए एक जुलाई से लेकर 15 जुलाई के बीच में अभी कोई day shit नहीं आई है जैसी day shit आई है हम आपको inform करेंगे तो आप अपनी त्यारी पहले से ही पूरी रखिएगा क्योंकि cbsc सिरफ 10 दिन का समय देने वाला है 10 दिन पहल एक्जाम रह गए थे पॉस्पॉन हो गए थे एक एंसिल हो गए थे तो वह सारे एक्जाम भी इनी डेट के बीच में लिए जाएंगे तो काफी अच्छी खुशकबरी थी यह 10 और 12 के स्टूट्स के लिए काफी चिंतित थे कि हमारे बाकी जो बचे हुए एक्जाम से वो क दोबारे लिए जाएंगे आपको यह दूबारे नहीं हूंगे तो आप बचे हुए एक्जाम से हैं पिपर हैं आप उनकी ट्यारी किये जए इसके बारे में मस सोची के जो बाकी के एक्जाम है जो पीछे दे डी गए थे का वो हमें दोबारे देने पड़ेंगे ऐसा नहीं होगा आपको दूबार एक्जाम नहीं देने होगे और अपनी तयारी के लिए आप हमारे regular basis पर आप हमारे lectures को follow करते रहे हैं हमारे चनल को follow करते रहे हैं सब्सक्राइब कर लीचे ताकि हम आप तक जो latest आपका 1 जुलाई से लेकर 15 जुलाई के बीच में 2020 जुलाई के बीच में जुलाई में एक्जाम स्टार्टिंग में ही कंड़क्ट कर वा लेंगे तो ये तो धी जुलाई और नई जुलाई के साथ मिलेंगे तब पतल्य थै फ्रेंड्स हमारी वीडियो बनाने का एक खास मकसद है हम उन बच्चों तक पहुंचना चाहते हैं जो ऐसी जगहां पर रहते हैं जहां पर कोचिंग सेंटर ट्यूशन सेंटर या फिर कॉलेजिस नहीं है जिनके पेरेंट्स हैवी फीस एफोर्ड नहीं कर सकते उन्हें कोचि फ्रेंड्स अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रु सस्क्राइब कर लेजिए ताकि आने वाली सारी जरुर्वे वीडियो आप टक ऐसे ही पहुंसती रहीं Friends, अगर आप किसी खास तरीके की information हमसे चाहते हैं या अगर आप कोई suggestion हमें देना चाहते हैं या अगर आप चाहते हैं कि किसी खास topic पर हम videos बनाएं तो आप हमें नीचे comment box मर comment करकर बता सकते हैं Friends, अगर आप किसी topic से related notes चाहते हैं previous papers चाहते हैं, tenure चाहते हैं या फिर अगर आपको important questions चाहिए तो आप हमारे Facebook page पर जाकर या फिर हमारी website पर जाकर सारी information ले सकते हैं और वहाँ से download कर सकते हैं सारी जानकारी आपको नीचे description box में मिल जाएगी, सारे links की जानकारी नीचे description box में दी गई है, वहाँ से जाकर आप information ले सकते हैं All the best for your exams!